खेलकूत की उमर में मासूम आठ साला लड़के पर एक मुश्किल आ पड़ी आठ साल की उमर में ही घर की जुमेदारी अपने कंधों पर ली अपने माबाप के पेट भरने के लिए उस मासूम लड़के बना आटो ड्रैवर आटो के सीट पर ठीक से बैटने पर दोनों पैर भी पूरी तरह नीचे तक नहीं पहुँच पाते लेकिन मजबुरन मासूम लड़का आटो चला रहा है कौन है वो मासूम लड़का क्या है इसकी कहानी आईए देखते है एचे न्यूस चैनल की इस स्पेशल रिपोर्ट में रियासत अंधरपदेश के जिले चित्टूर के चंद्रगिरी के एक नौजवान कार से गुजर रहा था के इसी दोरान इस नौजवान की नजर न्यू मॉडल बैटरी आटो पर पड़ी आटो को देखने पर वो नौजवान हरान रह गया क्यूंके वो बैटरी आटो ड्रेव करने वाले एक शक्स या नौजवान नहीं बलके आच साला कम उम्रू लड़का था मासुमियत चहरे वाले लड़का राजगोपाल रेड़ी के आटो चलाते हुए देखकर उस नौजवान ने फौरी तोर पर कार रोग दी और उस मासुम लड़के से आटो चलाने की वजहा पूछी तो उस लड़के ने कुछ इस तरह कहा चंद्रगिरी मंडल गंगू पनलीक से तालुक रखने वाले पिद्दीरेडी रेवती को तीन लड़के हैं अफसोस बाप पिद्दीरेडी मा रेवती को आँख से नाभिना है जिन्हें कुछ नजर नहीं आता घर के बड़े बेटे होने पर आट साला गोपाल रेडी कम उम्र में अपने माबाप भाईयों घर की जुम्मेदारी अपने कंदों पर ली और ब्याटरी आटो चलाते हुए गाउं गाउं दाल चावल बेच कर अपने वालिदेन को और घर को सभाल रहा है मुखामी अफराद ने इस नहने से बच्चे की हकूमत से मुल्की जानिप से कुछ माली मदद करने का मुतालिबा किया है आईए देखते हैं एहेचे न्यूस चैनल की ये स्पेशल रिपोर्ट जले एक ऐसे जहान में जो जायके की दुनिया हो पसंद आपकी हो वहाँ पर जहां इंतखाब आपका हो खुशामदीद बेकविल केक हाउस जहां कुदरत के जायकों का मिलाप होता है मुहपत में डूपती है अनोखी तरकीवें तजर्बे के आज पर महारत पकती है और फिर कुछ नया बनता है बेकविल केक हाउस के नए डिलीशिस दम के रोड़ असली घी और खालिस बटर में तर बतर काजू पिस्ता बादाम के लज़ददार मिलावट के साथ जायके खुशी होंगे बेकविल केक हाउस टूरी चोकी एक्स रोड हैदराबाद